नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम हमारी गद्य सात जन्मभूमि, जिनके कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत, इस कविता को समझने जा रहे हैं। पहले तो हम कवि सुमित्रा नंदन पंत के बारे में थोड़ी जानकारी प्राप्त कर लें। प्रकृति के सुकुमार कवि सुमित्रा नंदन पंत का जन्म उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले के कौसानी गांव में हुआ था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा कौसानी और अल्मोड़ा में हुई। मैट्रिक उत्तीर्ण करके आगे की पढ़ाई के लिए पहले वाराणसी गए, फिर प्रयाग गए। सन 1921 में गांधी जी के असहयोग आंदोलन के कारण पढ़ाई उन्होंने छोड़ दी। सन 1943-44 में उदय शंकर के नृत्य केंद्र से संबंध और कल्पना चित्र के निर्माण में सहयोग। सन 1950 से सन उन्नीस सौ सत्तावन तक आकाशवाणी में हिंदी सलाहकार रहे। छायावाद के शलाका पुरुष, प्रकृति सौंदर्य के अनुपम चित्रकार, काव्य भाषा के समर्थ शिल्पी, प्रौढ़ विचारक कवि को उनके कला और बुढ़ा चांद पर साहित्य अकादमी से, लोकायतन पर सोवियत भूमि नेहरू पारितोषिक समिति से और चिदम्बरा पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिले हैं। उनकी कविता छायावाद, मार्क्सवाद, अरविंद दर्शन, वैदिक चिंतन के सोपानों से बढ़ती हुई विश्व चेतना तक पहुंची है। उन्हें पद्म विभूषण भी मिला है। वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, युगांत, युगवाणी, मधुज्वाल, ग्राम्या, युगपथ, कला और बूढ़ा चांद आदि उनकी प्रमुख काव्य उन्होंने लिखे हैं। उनके अलावा नाटक, नीति नाट्य, कहानी और उपन्यास भी उन्होंने लिखे हैं। जन्मभूमि काव्य में जन्मभूमि का महत्व बताते हुए पंत जी ने प्रकृति का गौरवगान किया है। भारत का वैभवशाली इतिहास, प्रकृति, महापुरुषों का वर्णन किया है। हमारे नारी रत्नों की बात बताते हुए पंत जी ने वसुधैव कुटुंबकम की भावना साकार की है। कवि कहते हैं कि इस कविता में कवि ने हमारी जन्मभूमि भारत की महत्ता का वर्णन किया है। कवि ने देश के गौरव, पर्वतराज हिमालय, गंगा, यमुना जैसी पवित्र नदियों, राम, लक्ष्मण, श्री कृष्ण जैसे महान पुरुषों तथा सीता, सावित्री एवं अहल्या जैसी महान नारियों व ध्यान, ज्ञान, मंत्र तथा वसुदेव कुटुंबकम की भावना का महत्व दर्शाते हुए जन्मभूमि को स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ बताया है। तो यहाँ पर हमारा देश भारत और हमारी जन्मभूमि, इनके बारे में कवि ने अपने विचारों से हमारे देश का, हमारी जन्मभूमि का जो महत्व हमें बताया है, उस महत्व को आज हम समझने का प्रयत्न करेंगे। यहाँ पर कवि कहते हैं, जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्गदापि चिरगर्यसी, जिसका गौरव भाल हिमाचल, स्वर्ण धरा हस्ती चिर श्यामल, ज्योति ग्रंथित गंगा यमुना जल, वह जन जन के हृदय में बसी। जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्गदपि चिरगर्यसी, जिसका गौरव भाल हिमाचल, स्वर्णधरा हस्ती चिर श्यामल, ज्योति ग्रंथित गंगा यमुना जल, ज्योति ग्रथित गंग गंगा यमुना जल, वह जल जल के हृदय में बसी। तो पहले हम इनकी इस कविता के शब्दों को भी समझ लें। जननी यानी माता, जन्मभूमि यानी वह स्थान या देश जहाँ किसी का जन्म हुआ हो, और एक ये भी उसका अर्थ है कि जन्मभूमि यानी उस जगह जहाँ पर हमारा जन्म हुआ हो। दूसरा है स्वर्गादपि यानी स्वर्ग से भी, चीर, चीर यानी बहुत, गरियसी यानी श्रेष्ठ, गौरव यानी महत्व अथवा तो बड़प्पन, भाल यानी मस्तक, धरा यानी पृथ्वी, श्यामल यानी सांवला, कुछ कुछ काला, ज्योति ग्रथित ज्योति से गुथा हुआ, ज्योति ग्रथित यानी ज्योति से गुथा हुआ, बसी यानी बहुत प्रिय होने के कारण ध्यान से बना रहना, बनी रहना, बहुत प्रिय होने के कारण ध्यान से बनी रहना यानी बसी। तो अब हम इस पंक्ति के अर्थ को भी समझने का प्रयत्न करेंगे। कवि हमारी जन्मभूमि भारत का गुणगान करते हुए हमें ये कहते हैं कि हमारी जन्मभूमि <clears throat> भारत माता स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। क्या कहते हैं कवि? कवि कहते हैं कि हमारी जन्मभूमि यानी भारत का गुणगान करते हुए कवि कहते हैं कि हमारी जन्मभूमि भारत माता स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। हमारी मातृभूमि का मस्तक हिमालय है, जो देश का गौरव बढ़ा रहा है। हमारे देश की सुनहरी धरती सदा प्रफुल्लित और पुलकित रहती है। पुलकित यानी आनंदित, पुलकित रहती है। हमारी मातृभूमि गंगा, यमुना जैसी पवित्र नदियों के निर्मल जल से गूंथी हुई है। ये नदियाँ हमारे देश के प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में बसी हुई हैं। ये नदियाँ हमारे देश के प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में बसी हुई हैं। तो यहाँ पर लेखक ने भारत और भारत की भारत की जो नदियाँ हैं, उसका जो हमारा हिमालय पर्वत है, उसका हमें यहाँ पर महत्व बताया है। आगे देखिए, दूसरी पंक्ति में लेखक हमें क्या, सॉरी, दूसरी पंक्ति में कवि हमें क्या समझाने का प्रयत्न करते हैं। जिसे राम लक्ष्मण और सीता बन गए पद धूलित पुनीता, जहाँ कृष्ण ने गाई गीता बजा अमर प्राणों में बंसी। जिसे राम लक्ष्मण और सीता बना गए पद धूलि पुनीता, जहाँ कृष्ण ने गाई गीता बजा अमर प्राणों में बंसी। तो अब हम इस पंक्ति में जो शब्द हैं उस शब्दों को पहले समझ ले। पद धूलि, पद धूलि यानी पैरों की धूल। जहाँ पर राम लक्ष्मण और सीता चले थे उस धरती की धूल को यहाँ पर कवि ने पदधूलि यानी कि पैरों की धूल कहा है। दूसरा शब्द है पुनीता यानी पवित्र। जिस धरती पर राम लक्ष्मण और सीता चले थे ये उनकी पदधूलि से पवित्र बन गए थे। गीता यानी भगवद गीता जो भगवान श्री कृष्ण ने गाई थी। भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता का ज्ञान महाभारत के समय अर्जुन को सुनाया था। तो भगवत गीता जो हमारा एक ग्रंथ भी है। और अमर यानी जिसका कभी अंत या क्षय न हो। अमर यानी जिसका कभी अंत या क्षय न हो, जो कभी मरता नहीं है उसे भी अमर कहा जाता है। तो अब हम इस पंक्ति को भी समझने का प्रयत्न कर रहे हैं। और यहाँ पर कवि कहते हैं कि हमारी मातृभूमि भारत वह भूमि है जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम, उनके भ्राता, भ्राता यानी भाई, उनके भाई लक्ष्मण और सीता माता के चरणों की धूलि से पवित्र है। इस भूमि पर भगवान श्री कृष्ण ने अपनी बंसी की धुन से जन जन के हृदय पर अपनी अमिट छाप छोड़ी है और उन्होंने भगवत गीता जैसे अमर काव्य की रचना कर लोगों को ज्ञान का उपदेश दिया है। तो यहाँ पर राम, लक्ष्मण और सीता के महत्व को बताते हुए भगवान श्री कृष्ण का भी महत्व यहाँ पर कवि ने बताया है और साथ साथ भगवत गीता जैसी श्रेष्ठ काव्य की रचना का भी हमें महत्व बताया है। तो ये हमारे देश की एक महत्ता है, जहाँ पर ऐसे महान काव्य ग्रंथ जिसे हम अपने धर्म में जोड़ते हैं, जिसे हम अपना आदर से शीश झुकाते हैं, ऐसे ग्रंथ की भी भगवान ने हमें रचना करके दी है। तो यहाँ पर तीसरी पंक्ति जो हमारी है ये है, सावित्री सावित्री राधासी नारी, सावित्री राधासी नारी, उतरी आभा देही प्यारी, उतरी आभा देही प्यारी, शिला बनी तापस सुकुमारी, शिला बनी तापस सुकुमारी, जड़ता बनी चेतना सरसी, जड़ता बनी चेतना सरसी। तो यहाँ पर तीसरी पंक्ति के जो शब्द हैं उसके अर्थ को भी पहले हम समझ लें। आभा, आभा यानी प्रकाश, शिला यानी पत्थर, तापस यानी तपस्या करने वाली तपस्विनी, तापस यानी तपस्या करने वाली तपस्विनी, सुकुमारी यानी कोमल अंगों वाली, सुकुमारी यानी कोमल अंगों वाली, जड़ता, जड़ता यानी प्राण न होने का भाव, जड़ता यानी प्राण न होने का भाव। तो अब हम इस पंक्ति के अर्थ को भी समझ लें। हमारे देश में सावित्री और राधा जैसी महान नारियां हुई हैं। सावित्री वह नारी है जो अपने पति सत्यवान का प्राण यमराज से वापस लाई थी, और राधा जिस जिन्होंने श्री कृष्ण के साथ उनका नाम जुड़ा हुआ है, वो श्री कृष्ण की परम भक्त थी और महान एक उनकी वैरागिनी स्त्री ना, नायिका भी थी। तो राधा जैसी महान देवी का नाम भगवान श्री कृष्ण के साथ बड़े आदर से आज भी हम लेते हैं। इनके जैसी यहाँ पर कवि कहते हैं कि हमारे देश में सावित्री और राधा जैसी महान नारियाँ हुई थी, जिनकी आभा से मानव जाति आलोकित है यानी प्रकाशित है। सुकुमारी नारी तपस्विनी अहल्या शापवश शिला बन गई और एक जीती जागती नारी चेतन से जड़ अर्थात निष्प्राण हो गई। यानी अहल्या के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अहल्या ने अहल्या को उनके पति ने श्राप दिया था और और उस श्राप के कारण वो एक पत्थर की शिला बन गई थी। लेकिन जब उनको सही, उनके पति को, ऋषि को सही बात का पता चलता है कि इंद्र ने ही उसे ठगा है तो उसे वो वरदान भी देते हैं और कहते हैं कि जिस दिन भगवान श्री राम इस धरती पर अवतार लेकर आएँगे और उनके चरणों की रज से तुम फिर से स्त्री बन जाओगी, तो ऐसा माना जाता है। और भगवान जब राम जब आते हैं इस धरती पर और शिला जो पड़ी हुई थी अहल्या की, उसे अपने चरण की रज से फिर से नारी बना देते हैं। इसीलिए यहाँ पर कहा है कि अहल्या शापवश शिला बन गई और एक जीती जागती नारी चेतन से जड़ अर्थात निष्प्राण हो गई थी, तो भगवान की चरण रज से उनका उद्धार हुआ था। इसीलिए यहाँ पर उसे भी एक महान नारी के रूप में हम जानते हैं। तो फिर से एक बार इस पंक्ति के भाव को समझ ले। हमारे देश में सावित्री, राधा जैसी महान नारियां हुई थी, जिनकी आभा से मानव जाति आज भी आलोकित है यानी प्रकाशित है। सुकुमारी नारी तपस्विनी अहल्या शापवश शिला बन गई और एक जीती जागती नारी चेतना से जड़ अर्थात निष्प्राण हो गई। तो ये हमारी तीसरी पंक्ति थी। अब हम इस कविता की जो चौथी पंक्ति है उसे भी समझने का प्रयत्न करते हैं। शांति निकेतन जहाँ तपोवन, ध्यानावस्थित हो ऋषि मुनिगण, चिद नभ में करते थे विचरण, जहाँ सत्य की किरणें बरसी। शांति निकेतन जहाँ तपोवन, ध्यानावस्थित हो ऋषि मुनिगण, चिदनभ में करते थे विचरण, जहाँ सत्य की किरणें बरसी। तो अब हम इस कविता के शब्दों को भी पहले समझ लें। तपोवन यानी तपस्या करने का वन, जहाँ पर ऋषि मुनि वनों में तपस्या करते थे वो स्थल को तपस्या भूमि यानी तप करने का वन भी कहा जाता था, तपोवन भी कहा जाता था। ध्यानावस्थित यानी ध्यान में लगा हुआ अथवा तो ध्यान में मग्न। मुनिगण यानी मुनियों का समूह यानी ऋषियों का समूह। चिद यानी चैतन्य अथवा तो ज्ञान। तो अब हम इस कविता के इस पंक्ति के अर्थ को भी समझे। हमारी जन्मभूमि की महिमा निराली है। यहाँ शांति निकेतन जैसा तपोवन है।
जहाँ ज्ञानी ऋषि मुनि ध्यानमग्न होकर ज्ञान रूपी नभमंडल में विचरण करते रहते हैं। हमारा देश सत्य के प्रकाश से आलोकित है, अर्थात यहाँ सत्य का बोलबाला है। यानी हमारा देश भारत जो है वो एक शांति निकेतन जैसा तपोवन है। उस तपोवन में बड़े बड़े ज्ञानी ऋषि मुनि ध्यान में मग्न हो होकर ज्ञान रूपी नभमंडल में हमेशा विचरण करते रहते हैं। हमारा देश सत्य के प्रकाश से सदा आलोकित है, अर्थात यहाँ सत्य का हमेशा बोलबाला है। ये हमारी कविता की चौथी पंक्ति थी। अब हम इस कविता की पांचवी और आखिरी पंक्ति को भी समझने का प्रयत्न करेंगे। आज युद्ध जर्जर जग जीवन पुनः करेगा मंत्रोच्चारण, वह वसुदेव बना कुटुंबकम, उसके मुख पर ज्योति नवलसी, जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्गदपि चिर गरियसी। आज युद्ध जर्जर जग जीवन पुनः करेगा मंत्रोच्चारण, वह वसुदेव बना कुटुंबकम, उनके उसके मुख पर ज्योति नवलसी, जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्ग स्वर्गादपि चिरगरियसी। तो यहाँ पर आखिरी पंक्ति के शब्दों को भी हम समझ लें। युद्ध जर्जर यानी युद्ध से कमजोर, मंत्रोच्चारण यानी मंत्रों का उच्चारण करना, वसुदेव यानी पृथ्वी की तरह, वसुदेव यानी पृथ्वी की तरह, कुटुंबकम यानी कि परिवार, ज्योति यानी प्रकाश, नवल यानी नवीन अथवा तो नई। तो पंक्ति के अर्थ को भी समझ ले। कवि कहते हैं कि आज समस्त विश्व के लोगों का जीवन युद्ध की विभीष विभीषिका से त्रस्त और जर्जर हो चुका है। हमारा देश मानव जाति के युद्ध मानव जाति को युद्ध से छुटकारा दिलाने के लिए आज फिर मंत्रोच्चार करके समूचे विश्व में शांति का प्रचार करेगा। वह पृथ्वी पर रहने वाले सभी लोगों को एक साथ मिलजुल कर रहने वाले एक विश्व परिवार की भावना का प्रचारक बन गया है। उसके मुख पर नई चमक है। कवि कहते हैं कि हमारी प्रिय जन्मभूमि भारत माता स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। तो यहाँ पर कवि ने हमें हमारे देश का जो महत्व है उस महत्व को समझाते हुए कहा है कि आज हमारा देश भारत जो है वो कहते हैं कि आज समस्त विश्व के लोगों को, लोगों का जो जीवन है ये त्रस्त हो गया है, जर्जर हो गया है। हमारा देश मानव जाति को युद्ध से छुटकारा दिलाने के लिए आज फिर से मंत्रोच्चार कर समूचे विश्व में शांति का प्रचार करेगा। वह पृथ्वी पर रहने वाले सभी लोगों को एक साथ मिलजुल कर रहने वाले एक विश्व परिवार की भावना का प्रचारक बन गया है। उसके मुख पर नई चमक है। इसीलिए कवि कहते हैं कि हमारी प्रिय जन्मभूमि भारत स्वर्ग से भी अधिक श्रेष्ठ है। तो ये हमारी कविता थी। इस कविता को, कविता के जो, कविता का जो सार है, उस सार को हम अगर संक्षेप में समझे तो उसमें कवि कहते हैं कि हमारी जन्मभूमि गंगा यमुना जैसी पवित्र नदियों के जल से गुथी हुई है। उसका मस्तक हिमालय है। हमारे देश की धरती सदा प्रफुल्लित रहती है। हमारी जन्मभूमि राम, लक्ष्मण और सीता माता के चरणों की धूलि से पवित्र है। भगवान श्री कृष्ण ने भगवत गीता का उपदेश यहाँ दिया, यही दिया है। हमारी जन्मभूमि सीता, सावित्री, राधा और अहल्या जैसी महान नारियों की धरती है। हमारी जन्मभूमि उन ज्ञानी ऋषि मुनियों का देश है जो ध्यानावस्थित होकर शांति निकेतन तपोवन में तपस्या करते हैं और ज्ञान रूपी नभमंडल में विचरण करते हैं। समूचे विश्व पर युद्ध की छाया आज मंडरा रही है। इस स्थिति में हमारे देश अपने मंत्रोच्चार से विश्व को शांति और वसुधैव कुटुंबकम का संदेश देगा। तो यहाँ पर विद्यार्थी मित्रों, ये हमारे कविता का भाव था, सार था। अब मैं मानती हूँ कि आपको ये कविता जो है वो अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो अब हम उनके स्वाध्याय को भी जरा देख लें। आपको स्वाध्याय के सभी प्रश्न अपनी बुक्स में लिखकर तैयार रखना है। आपको स्वाध्याय लिखना है। मैं आपको स्वाध्याय के प्रश्न भी समझा रही हूँ, उसको समझकर आपको उसका उत्तर अच्छी तरह से आपकी बुक में लिखकर तैयार रखना है। तो स्वाध्याय के प्रश्न, प्रश्न जो हैं वो कुल छः प्रश्न हैं। उनमें से पहला प्रश्न मैं आपको समझा रही हूँ। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। यानी कि यहाँ पर वैकल्पिक प्रश्न है। एक प्रश्न है, उनके चार विकल्प दिए गए हैं, अ, ब, क और ड। उनमें से जो सही विकल्प हैं उसे ढूंढकर आपको उसमें लिखना है। जननी जन्मभूमि रिक्त स्थान से महान है। जननी जन्मभूमि रिक्त स्थान से महान है। रिक्त स्थान यानी खाली जगह। तो आपको उसका उत्तर लिखना है। उनका उत्तर मैं आपको बता दे रही हूँ। उनका उत्तर है स्वर्ग, यानी कि जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है। दूसरा जो प्रश्न है, भारत का भाल रिक्त स्थान है। भारत का भाल रिक्त स्थान है। उनमें भी चार अ, ब, क और ड विकल्प दिए गए हैं। उनमें हिमाचल, विंध्याचल, माउंट आबू और गिरनार। उनका उत्तर है हिमाचल, यानी कि भारत का भाल है हिमाचल। तीसरा प्रश्न, गीता का गान करने वाले रिक्त स्थान थे। गीता का ज्ञान गान करने वाले रिक्त स्थान थे। उनमें भी चार विकल्प आपको दिए गए हैं, वाल्मीकि, द्रोणाचार्य, अर्जुन और कृष्ण। तो हमारा उत्तर है गीता का गान करने वाले कृष्ण थे, जिन्होंने गीता सुनाई थी। अब हमारा जो दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए। तो ऐसे चार प्रश्न हैं, आपको चारों प्रश्नों के उत्तर अपने आप ढूंढकर लिखना है। पहला प्रश्न है, जन जन के हृदय में कौन सी नदियाँ बसी हैं? जन जन के हृदय में कौन सी नदियाँ बसी हैं? दूसरा प्रश्न, कृष्ण ने किस ग्रंथ की रचना की? कृष्ण ने किस ग्रंथ की रचना की? तीसरा प्रश्न है, जन्मभूमि में भारत की किन नारियों की बात बताई गई है? जन्मभूमि में भारत की किन नारियों की बात बताई गई है? और चौथा प्रश्न है, शांति निकेतन क्या है? शांति निकेतन क्या है? तो ये चार जो प्रश्न हैं वो एक एक वाक्य में हैं और उसका उत्तर भी आपको एक एक वाक्य में ही लिखना है। अब हमारा प्रश्न तीन, निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्य में उत्तर लिखिए। इनमें तीन प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, हिमालय के बारे में जन्मभूमि कविता में क्या कहा है? हिमालय के बारे में जन्मभूमि कविता में क्या कहा है? दूसरा प्रश्न, धरती, कवि ने धरती के गुणगान कैसे गाए हैं? कवि ने धरती के गुणगान कैसे गाए हैं? और जो हमारा तीसरा प्रश्न है, शांति, सत्य, अहिंसा का प्रचार करने वाले भारतीय महापुरुषों के नाम बताइए। शांति, सत्य, अहिंसा का प्रचार करने वाले भारतीय महापुरुषों के नाम बताइए। अब हमारा जो प्रश्न चार है, ये है निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्य में, वाक्यों में उत्तर लिखिए। निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए। इनमें चार प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, कवि ने जन्मभूमि को स्वर्ग से महान क्यों बताया है? कवि ने जन्मभूमि को स्वर्ग से महान क्यों बताया है? दूसरा प्रश्न है, जन्मभूमि में भारत भूमि की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं? जन्मभूमि में भारत की क्या-क्या विशेषताएं बताई गई हैं? तीसरा प्रश्न, कविता के आधार पर भारतीय नारी की महानता का वर्णन कीजिए। कविता के आधार पर भारतीय नारी की महानता का वर्णन कीजिए। और चौथा प्रश्न है, भारत विश्व शांति दूत क्यों कहलाता है? भारत विश्व शांति दूत क्यों कहलाता है? और हमारा जो पांचवा प्रश्न है, उनमें है निम्नलिखित पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए, जिसका उनमें तीन पंक्तियां हैं। पहली पंक्ति है जिसका गौरव भाल हिमाचल, जिसका गौरव भाल हिमाचल। दूसरी पंक्ति यानी कि दूसरा प्रश्न, जड़ता बनी चेतना सरसी, जड़ता बनी चेतना सरसी। और तीसरा प्रश्न जो है वह वह वसुधैव बना कुटुंबकम, वह वसुधैव बना कुटुंबकम। तो यहाँ पर मैंने आपको जो कविता की पंक्तियाँ समझाई हैं, उस पंक्ति में इन तीनों पंक्तियों का जो भाव है वो भी मैंने आपको समझाया है। आप अच्छी तरह से इस कविता की पंक्ति को पहले सुने, बाद में उनका उत्तर लिखें। तो आप अच्छी तरह से इस कविता की जो पंक्तियां हैं उनका भाव, उनका उत्तर जो है वो आप अच्छी तरह से उसे लिख सकेंगे। और हमारा छठा और आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द दीजिए। निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द दीजिए। जननी, ज, दूसरा है ज्योति, पहला शब्द है जननी, दूसरा है ज्योति, तीसरा है शिला, चौथा प्रश्न है विचरण, पांचवा गौरव और छठा पुनीत। तो ये छह जो शब्द हैं, उन छह शब्दों के आपको समानार्थी शब्द जो हैं वो लिखना है। तो अब मैं मानती हूँ कि आपको इस कविता अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। आपको मैंने उसका स्वाध्याय भी समझाया और किस प्रकार से उत्तर लिखने हैं ये भी बताया। तो आप अपनी बुक्स में अच्छी तरह से उनके उत्तर लिखकर अपने पास रखिए। अगले वीडियो में दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए अस्तु।